हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, स्वागत है सबका इन्फो बेयर में। मैं हूं आपका दोस्त बेयर। दोस्तों बात कर रहे थे यस बैंक के बारे में। आप सबको पता है यस बैंक का जो अपर सर्किट आज टूटा, और सिर्फ टूटा ही नहीं दोस्तों, बहुत बहुत जोर से यस बैंक गिरा है आज। मैंने आपको दो दिन पहले बोला भी था दोस्तों कि उछलना मत, शांत बैठे रहना। बंदर के हाथ में जब कुछ लग जाता है तो बंदर शांत नहीं बैठ पाता, और इसीलिए मैंने आपको बोला था उछलना मत, क्योंकि यस बैंक जिनके जिनके हाथ लगा है उन बंदरों में से मैं भी एक बंदर हूं। मैं बस भाई मजाक के लिए बोल रहा हूं, तो कोई सीरियसली मत ले लेना। तो हमारे हाथ में बहुत अच्छी चीज लगी है दोस्तों, बस पेशेंस की बहुत ज्यादा जरूरत है यहाँ पे। अब क्या एक्चुअली हो रहा है वो मैं आपको बताने की यहाँ पे कोशिश करूंगा। मैंने उस दिन भी आपको बोला था कि क्या सिनारियो रहेगा और किस तरह से यहाँ पे मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। वीडियो का लिंक मैंने आई बटन पे भी देख करके रखा हुआ है, साथ में डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। पहले वो वीडियो देख लेना जाके, और इस बाद में चाहिए तो इस वीडियो पे आ जाना, ताकि आपको एक चीज समझ में आ जाए कि किस तरह से एक प्रेडिक्शन जो है वो आप कर सकते हो किसी भी शेयर के मूवमेंट का। थोड़ा डिफिकल्ट है, percentage of accuracy okay okay होता है, बट एटलीस्ट आपको एक आइडिया आ जाता है कि किस टाइप का मूवमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो मार्केट से। बेसिकली मार्केट क्या होता है ना दोस्तों, ये परसेप्शन और पर्सनालिटीज पे डिपेंड करता है, हमारे बिहेवियर पे डिपेंड करता है। अब कैसे क्या वो सब मैं आपको बताऊंगा। बात करेंगे एक्चुअली क्या हुआ मार्केट में, क्यों हुआ मार्केट में, और अब क्या करना है। क्या हुआ उसके लिए मैं आपको लेकर के चल रहा हूं बीएसई की वेबसाइट पे या फिर एनएसई की वेबसाइट पे, जहां पे हम लोग देख सकते हैं कि आज यस बैंक जब खुला तो अपर सर्किट के खुला, अपर सर्किट के बाद में अपर सर्किट टूटा, शेयर गिरना स्टार्ट हो गया और काफी सारा शेयर गिरा। काफी सारी यहाँ पे जो है वो ट्रेड्स हुई, लगभग 72 करोड़ के आसपास शेयर्स यहाँ पे ट्रेड किए गए। बहुत ही बड़ा वॉल्यूम है दोस्तों, और यस बैंक में हमेशा इतना वॉल्यूम ट्रेड होता रहता है। लगभग 37 करोड़ के शेयर्स जो है उसकी डिलीवरी उठाई गई, बहुत बड़ी डिलीवरी यहाँ पे दोस्तों उठाई गई है। लगभग 51% से ज्यादा की डिलीवरी जब उठाई जाती है तो एक चीज आज समझ सकते हो दोस्तों के आज भी मार्केट में कुछ ऐसे लोग हैं जो यस बैंक पे आज भी अभी भी बहुत ज्यादा बुलिश है।
बुलिश होना मतलब उन लोगों को ऐसा लगता है, माफ कीजिएगा, कि यस बैंक जो है वो आगे बढ़ सकता है और आने वाले टाइम में यस बैंक एक बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट जो है वो प्रूफ हो सकता है। और इस स्टेटमेंट को बैकअप दे रहा है यस बैंक में जितने भी कंपनी ने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है वो सब लोग जो है, वो सब डील्स जो है, वो ब्लॉक डील्स हो या ओपन मार्केट का डील्स हो, ये सब इन चीजों का समर्थन करते हैं और इनके पीछे डट के खड़े हैं। अब तो फिर क्यों गिरा? सबसे बड़ी चीज, सबसे बड़ा क्वेश्चन, क्यों आज यस बैंक का सर्किट क्यों टूटा और यस बैंक क्यों गिरा? देखिए दोस्तों, दो टाइप के लोग होते हैं मार्केट में। एक तो वो जो बहुत ही लंबे अवधि के लिए शेयर को खरीदते हैं, जैसे हमारे जैसे लोग हैं कुछ जो फंसे हुए हैं तीन-तीन साल के लिए, और कुछ ऐसे लोग हैं जिनको सच में पोटेंशियल लगता है यस बैंक में, वो चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना। कुछ लोग यहाँ तक कि एसआईपी का भी सजेशन दे रहे हैं कि आप एसआईपी करो तो क्या होगा, कम से कम पैसे में अगर बढ़ता जा रहा है बैंक तो आपका जो है वो इन्वेस्टमेंट भी होगा और आपके पास शेयर्स भी काफी सारे आ जाएंगे। अब कुछ लोग हैं जो शॉर्ट टर्म के लिए सोचते हैं, जिन्होंने एफपीओ खरीदा था। काफी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पे मना कर दिया गया था कि आप एफपीओ मत खरीदो, और काफी सारे लोगों ने मानी भी वो बात कि रिटेलर जो है वो इसमें नहीं आया, क्योंकि मैंने ऑलरेडी उनको एक चीज बता के रखी थी कि आप ऑलरेडी बहुत बड़े लेवल पे फंसे हुए हो तो अभी आपका एफपीओ खरीद के कोई फायदा नहीं होने वाला है, आपका पैसा और अटक जाएगा और आप उस लेवल तक एवरेज कभी भी नहीं कर पाओगे जिस लेवल के एवरेज की यहाँ पे जरूरत है। फ्रेशर रिटेलर्स को यहाँ पे बिल्कुल एक अपॉर्चुनिटी थी कि 12 पे बाय करके अगर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है तो कुछ पैसे बना के निकल सकते हैं, और वही चीज यहाँ पे दिख रही है कि आज भी लोग बुलिश है 51% के साथ। डिटेल में समझते हैं दोस्तों चार्ट पर जाकर के, तो हमें ना समझ में आ जाएगा क्या बात एक्चुअली की थी Last Video में और किस तरह से वो बात है जो सही प्रूफ भी हो रही है। यह दोस्तों यस बैंक का चार्ट, इसमें अभी तो मैंने सिर्फ चार लाइंस लगाई हुई है, पूरे डिटेल चार्ट का वीडियो जो है वो पिछले इसमें आपको मिल जाएगा पिछले वीडियो में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और आई बटन पे भी आपको मिल जाएगा। मैंने आपको बोला था दोस्तों कि यहां से हम लोग जो है वो नीचे से जा रहे हैं अच्छी तरह से, अपर सर्किट अपर सर्किट, अच्छा movement, upper circuit upper circuit. यहां पर मैंने आपको बोला था कि भाई यहां पर हमें प्रॉफिट बुकिंग जो है वो देखने को मिल सकती है, और बिल्कुल हमें आज वो प्रॉफिट बुकिंग जो है वो देखने को मिली।
अब ये प्रॉफिट बुकिंग देखिए अच्छे वॉल्यूम के साथ, मतलब लगभग साढ़े सात सौ मिलियन का वॉल्यूम हमें यहाँ पे अभी दिख रहा है। अगर आप सही में देख रहे हो तो साढ़े सात सौ मिलियन के आसपास का, माफ कीजिएगा ये एग्जैक्ट नंबर है सेवन वन फोर मिलियन का हमें जो वॉल्यूम है यहाँ पे देखने को मिला है। बहुत बड़ा वॉल्यूम है दोस्तों, इसका रिजल्ट भी आप देख सकते हो। अभी ये वो लोग हैं दोस्तों बेसिकली जिन्होंने एफपीओ में माल उठाया था और 30 और 40 परसेंट प्रॉफिट में, मुनाफे में उन्होंने अपने शेयर्स को निकालना सही समझा। यहाँ पे ये बेसिकली मेंटालिटी होती है एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर की, उनका एक 30-40 परसेंट का मार्जिन होता है और उसके बाद में वो अपने शेयर्स को निकाल देते हैं और कहीं कुछ और सस्ते वाले शेयर्स ढूंढने निकल पड़ते हैं। इसी बेस पे मैंने आपको बोला था कि अगर ये शेयर यहाँ तक आ जाता है तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल सकती है। बात करेंगे दोस्तों इस टाइम पे अभी क्या करना आपके लिए सही होगा। देखिए क्या चीज होती है ना दोस्तों, जब एक बहुत बड़ा वॉल्यूम मार्केट को नीचे दबाने की कोशिश करता है तो उसके पीछे जो है वो हर्ड जिसे बोलते हैं ना कि ग्रुप में वो सब निकलना शुरू कर देते हैं, कुछ रिटेलर निकलना शुरू कर देते हैं। तो शायद आपको कल सुबह भी यहाँ पे जो है वो हल्का हल्का एक मोमेंट देखने को मिल सकता है। ऐसे काफी सारे रिटेल इन्वेस्टर्स आपको देखने को मिल सकते हैं जो शायद इस मोमेंट को देख के अंदाजा लगा ले कि भाई मार्केट अभी गिर रहा है, यस बैंक वापस से ग्यारह रुपए पे चला जाएगा, तो जितना प्रॉफिट है लपेट सको लपेट लो। और बिल्कुल यही होगा भी मेरे दोस्तों। कल हमें अच्छी खासी नहीं बट एक वीक हैंड सेलिंग जिसे बोला जाता है वो देखने को मिल सकती है। और अगर कल यहाँ पर बुल्स पावरफुल होते हैं तो उस जो वीक हैंड सेलिंग है उसको पुश करके वो ग्रीन में शायद लेकर के जा सकते, सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अगर आप शॉर्ट टर्म सेलर हो और आपने ये मौका गवा चुके हो तो अगर कल आपको ग्रीन मोमेंट देखने को मिलता है, अप ट्रेंड देखने को मिलता है, तो मेरा सजेशन दोस्तों यही रहेगा आप होल्ड करें, क्योंकि अगर इस रेड लाइन को अगर आप क्रॉस कर देते हो तो आपको दूसरा मूवमेंट इस रेड लाइन पे देखने को मिलेगा, शायद अपना प्रॉफिट जो है आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। और जो भाई लोग मेरे लॉन्ग टर्म वाले फंसे हुए हैं वो वेट करें, उनके पास वैसे भी कोई ऑप्शन नहीं है। तीन साल के लिए हम लोग वैसे भी फंसे हुए हैं, मैं खुद भी फंसा हूं तीन साल के चक्कर में। और एक नया फंडा और भी आने वाला है, शायद मेरे ख्याल से Zerodha अप्लाई कर रहा है या बीएसई एनएसई अप्लाई कर रहे हैं, मुझे नहीं पता। बट एक अजीब सी चीज मैंने अपने अकाउंट में आज देखी।
कुछ शेयर्स जो ब्लॉक है वो तो ब्लॉक है, बट कुछ अलग सा एक ब्लॉक देखने को मुझे मिला लॉन्ग टर्म के टाइटल के अंदर। जितने भी भाई मेरे यस बैंक में हैं और जितनों के पास 500 के ऊपर के शेयर्स है, वो जरूर अपने अकाउंट में, अपने कंसोल में, अपने पोर्टफोलियो में जाके यस बैंक को चेक करें। शायद वहां पे भी उनको ब्लॉक और लॉन्ग टर्म का अलग से एक ब्लॉक दिखाई दे सकता है। कंफर्म कीजिएगा अगर आपको ऐसे ब्लॉक देखने को मिलते हैं तो उसके ऊपर आगे और चर्चा करेंगे। बाकी बस दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे रोकेंगे और एक अच्छी सी चीज बताऊंगा कि हमने टेलीग्राम चैनल जो है वो चालू किया हुआ है और उसमें काफी सारी बातें हम लोग बताते हैं। चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर Subscribe जरूर कीजिएगा। Thank you very much.